हलो डियर स्टुदेंट्स, इन इस वीडियो आल टॉक अबाउट मोमेंटम न्यूटन सेक्टलों को पढ़ने से पहले मोमेंटम को समझना बहुत जरूरी है मोमेंटम क्या है? आईए इसे समझते हैं एक्जामपल से यहाँ पर दो स्फेर ले गए हैं 20 ग्राम और 90 ग्राम इस्पेक्टिवली हम यहाँ पर दो सिचुएशन क्रेट करते हैं सिचुएशन नमबर वन मैं जब दोनों स्फेर वन बाई वन 30 मीटर पर सेकेंड विलोस्टी से दिवार से टकराते हैं तो हम देखते हैं कि 20 ग्राम की स्फेर से दिवार नहीं टूरती जबकि 90 ग्राम की स्फेर से दिवार टूर जाती है एंड सिचुएशन नमबर टू को observe करने के बाद हम यह निश्कर्स निकालते हैं कि moving object का impact velocity और mass दोनों पर depend करता है और इनी दोनों quantity से मिलकर बनने वाली तीसरी quantity को नाम दिया गया momentum जिसे small p से denote करते हैं और हम इसे mathematically कह सकते हैं p is equal to mv यहने कि momentum is equal to mass into velocity ओके और यहां पर हम momentum से related कुछ point note कर लेते हैं number one point momentum is a vector quantity direction इसकी same वही होती है जो velocity के होती है और इसकी जो unit होता है वो होता है kg meter per second okay so this is all about momentum and next video I'll be talk about Newton's second law of motion okay bye for now